हेलो एवरीवन, आज हम MS Word के कुछ इंपॉर्टेंट MCQ क्वेश्चन देखेंगे। इसे हम MS Word में ही देखते हैं क्योंकि इसमें कुछ क्वेश्चन को हम प्रैक्टिकली करके भी देखेंगे कि वो कैसे काम करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, MS Word क्या है? तो MS Word एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। अगर हमारे पास इसमें C option word processing program अगर नहीं दिया रहा है तो हमारे पास ऑप्शन ए हो जाएगा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, और यहाँ पर सी ऑप्शन दिया हुआ है वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम, इसलिए ए और सी दोनों ऑप्शन हो जाएगा हमारे पास, ऑप्शन डी हो जाएगा। पहले समझते हैं कि सॉफ्टवेयर कितने टाइप के होते हैं। तो मोस्टली हम सॉफ्टवेयर को दो पार्ट में बांटा गया है, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। तो जितने भी हम एक्स्ट्रा सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हैं, जैसे गूगल क्रोम हो जाए, फायरफॉक्स मोजिला हो जाए, इसके बाद फोटोशॉप हो गया, कोरल ड्रॉ हो गया, इस सबको हम लोग एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर, जिसमें हम हम बोल सकते हैं विंडोज हो गया, लिनक्स हो गया, एंड्रॉयड हो गया, ये सब सिस्टम सॉफ्टवेयर है। इस सिस्टम को रन करने के लिए इसकी आवश्यकता होती है, इसलिए सिस्टम सॉफ्टवेयर है। इसके अलावा एक्स्ट्रा जितने भी एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करते हैं सभी हमारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, MS Word में फाइल को किस नाम से जाना जाता है? तो MS Word को हम लोग अगर सेव भी करते हैं तो डॉट डी ओ सी करके सेव होता है, वो 2007 वर्जन से पहले। उसके बाद वाले जितने भी वर्जन है उसमें डॉट डी ओ सी एक्स करके सेव होता है, यानी हमारे पास ऑप्शन डी हो जाएगा, यह एक डॉक्यूमेंट है। इसमें फर्स्ट ऑप्शन है सीट है, तो ये हम लोग इस्तेमाल करते हैं, गूगल का सीट होता है, एम एस एक्सेल के इसको बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, MS Word में ऑटो करेक्ट और ऑटो टेक्स्ट किस प्रकार के टूल्स है? तो ऑप्शन बी हो जाएगा एडिटिंग टूल्स है, इसके माध्यम से हम उसमें करेक्शन करते हैं, एडिट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, MS Word में किसी डॉक्यूमेंट में इंसर्ट की गई टेबल में कॉलम की अधिक से अधिक संख्या हो सकती है। कंट्रोल एन करके न्यू डॉक्यूमेंट को हम लोग इंसर्ट कर लेते हैं। इसमें इंसर्ट में जाके हम टेबल ऐड करने की कोशिश करते हैं। इंसर्ट टेबल में जाएंगे, यहाँ पर मैक्सिमम हम कोशिश कर रहे हैं कॉलम में 64 करके कोशिश कर रहे हैं। इंसर्ट करेंगे तो हमारे पास देखिए यहाँ पर एक पॉपअप बॉक्स ओपन हो, हो रहा है जिसमें शो करा the number must be between one and sixty three। इसका मतलब है मैक्सिमम 63 ही हो सकता है। इसको क्लोज कर देते हैं अल्ट एफ फोर के साथ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस वर्ड में हम फॉन्ट साइज के जरिए क्या क्या फॉर्मेट कर सकते हैं? तो इसमें हमारे पास हो जाएगा पेज को भी कर सकते हैं, कैरेक्टर को भी, पैराग्राफ को, तो ऑप्शन हमारे पास डी हो जाएगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस वर्ड 2010 में मेलिंग लिस्ट को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको डेटा सोर्स बोलते हैं, जहां से डेटा को सेंड किया जाता है तो सोर्स ऑफ डेटा उसको बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्यूमेंट को सीधे मेल द्वारा भेजने के लिए किस कमांड का यूज किया जाता है? तो सेव एंड सेंड बटन का हम लोग इस्तेमाल करते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब किसी टेक्स्ट को कट या कॉपी किया जाता है तो वह टेक्स्ट कहाँ चला जाता है? तो ये हमारे पास क्लिप बोर्ड में ऑप्शन सी में चला जाएगा। इसको प्रैक्टिकली देख लेते हैं, जैसे कि हम एमएस वर्ड को सेलेक्ट करके हम कंट्रोल सी करके कॉपी करते हैं। इसके बाद यहाँ पर हम देख लेते हैं होम टैब में आके यहाँ पर क्लिप बोर्ड को यहाँ पर ऑन करते हैं, तो यहाँ पर देखिए एमएस वर्ड हमारे पास एक डॉक्यूमेंट कॉपी है, यहाँ पर शो कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो वर्ड के बीच दूरी बनाने के लिए कीबोर्ड की किस की का उपयोग किया जाता है? तो हमारे पास ऑप्शन हो जाएगा D space button. Space button जो बड़ा वाला सबसे की होता है कीबोर्ड में, उसका इस्तेमाल करते हैं दो वर्ड के बीच स्पेस के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस वर्ड में टेबल में कॉलम के बीच की दूरी कम से कम कितनी हो सकती है? तो हमारे पास ऑप्शन डी हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव इंच ही होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस वर्ड में जब हमें कोई नया पैराग्राफ शुरू करना होता है तो किस की का यूज करेंगे? इंटर की से हम लोग न्यू लाइन में जाते हैं, वहां से पैराग्राफ स्टार्ट कर सकते हैं, न्यू लाइन लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है? तो एमएस वर्ड एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है, इसको हम लोग फर्स्ट में ही देख, देखे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा बार एमएस वर्ड में नहीं होता है? व्यू बार होता है, इंसर्ट बार होता है, फॉर्मूला बार एमएस एक्सेल में होता है, तो हमारे पास ऑप्शन सी हो जाएगा, फॉर्मूला बार नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज़्यादा से ज़्यादा फॉन्ट लिमिट कितनी हो सकती है किसी एक कैरेक्टर की एमएस वर्ड में? चलिए इसको चेक कर लेते हैं। जैसे होम, होम टैब में आके हम यहाँ पर फॉन्ट साइज में आके यहाँ पर हम कोशिश करते हैं 1639 करके इंटर करने का। यहाँ पर पॉपअप बॉक्स ओपन हो रहा है, ये शो कर रहा है कि MS Word sorry the number must be between one and sixteen thirty eight, इसका मतलब मैक्सिमम 1638 यानी 1638 ही हो सकता है। तो हमारे पास इसमें ऑप्शन हो जाएगा डी ऑप्शन हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्यूमेंट में हाइपरलिंक इंसर्ट करने के लिए शॉर्टकट की क्या है? तो कंट्रोल के का इस्तेमाल करते हैं, ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए इसको भी थोड़ा सा प्रैक्टिकली हम लोग देख लेते हैं कैसे। जैसे कि इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं कंट्रोल ए, और कीबोर्ड की मदद से कंट्रोल के अगर हम करते हैं तो हमारे पास एक पॉपअप बॉक्स ओपन हो जाता है। इसमें हाइपरलिंक लिखा रहता है ऊपर, इंसर्ट हाइपरलिंक। लेट सपोज हम एक कोई सेलेक्ट करके ओके करते हैं तो हमारे पास देखिए यहाँ अंडरलाइन किया हुआ एक वर्ड यहाँ शो कर रहा है। इसको अगर यहाँ पर ले जाते हैं तो हमारे पास ऑलरेडी कुछ ऑप्शन शो कर रहा है, जैसे फाइल, सी, यूजर, यूजर में कहाँ से हम इसको लिंक किए हुए हैं। अगर इसको ओपन करना होगा तो सबसे पहले हमको कंट्रोल बटन की करना होगा। जब कंट्रोल बटन की करते हैं तो वहाँ पर जब कर्सर को ले जाते हैं तो वो फिंगर यानी हैंड का सिंबल शो करता है, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर कंट्रोल के की मदद से क्या किया, हाइपरलिंक को हम लोग ऐड कर लिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें हो सकता है कि जब हाइपरलिंक ऐड करते हैं तो वहां पर जब कर्सर को ले जाते हैं तो किस प्रकार का सिंबल शो करता है, तो हैंड का सिंबल शो करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, MS Word में कॉपी करने की शॉर्टकट की क्या है? कंट्रोल सी से कॉपी करते, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, control plus C. Control K से हम लोग क्या करते हैं, हाइपरलिंक ऐड करते हैं, कंट्रोल एक्स से कट करते हैं, कंट्रोल ओ से हम ओपन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब माउस पॉइंटर को किसी हाइपरलिंक पर ले जाते हो तो किस प्रकार का सिंबल शो करता है? तो ऑलरेडी हम इसकी चर्चा कर चुके हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा, हेड के आकार का ऑप्शन सी हो जाएगा। और इमोजी के आकार का भी हो सकता है, जैसा कि हम इमोजी अगर सेट करते हैं तो वो भी हो सकता है। तो मोस्टली हम अब यहाँ पर अगर डिफॉल्ट में देखते हैं तो हैंड के आकार का होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पेलिंग चेक करने के लिए शॉर्टकट की, तो हमारे पास ऑप्शन डी हो जाएगा, एफ सेवन के एफ सेवन को यूज करते हैं। जैसे कि यहाँ प्रैक्टिकली देख लेते हैं, शॉर्टकट की मैंने हमने सेलेक्ट कर लिया है, उसके बाद एफ सेवन प्रेस करते हैं तो हमारे पास एक ऑलरेडी पॉपअप बॉक्स अलग से ओपन हो जाता है, प्रूफिंग ग्रामर करके, इसमें जो वर्ड को चेक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन यहाँ पर हमारे पास हो जाएगा D F seven. Next question है, न्यू डॉक्यूमेंट के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं? तो हमारे पास ऑप्शन सी है कंट्रोल एन, इसी का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। इसको चलिए प्रैक्टिकली करके देख लेते हैं। कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस एन जब हम क्लिक करते हैं तो न्यू डॉक्यूमेंट ओपन हो जा रहा है। इसको क्लोज करने के लिए अल्ट एफ फोर से हम इसको क्लोज भी कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस ऑफिस में किसके जरिए डॉक्यूमेंट फाइल बना सकते हैं? डॉक्यूमेंट बनाने के लिए एमएस वर्ड का इस्तेमाल करते हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा। एमएस एक्सेल की मदद से डेटा हम लोग बनाते हैं, एमएस पावर पॉइंट की मदद से हम लोग प्रेजेंटेशन बनाते हैं, तो ऑप्शन सी हो जाएगा MS Word. Next question, MS Word में सबसे नीचे की तरफ कौन सी बार होती है? तो यहाँ पर हम देख रहे हैं सबसे नीचे जो यहाँ पर से शो कर रहा है इसको हम लोग बोलते हैं स्टेटस बार। इसको चेक कर लेते हैं, अगर यहाँ पर कर्सर ले आने पर शो नहीं करता है तो राइट क्लिक करेंगे तो हमारे पास एक पॉपअप ओपन होगा जिसमें कस्टमाइज स्टेटस बार करके शो कर रहा है, इसका मतलब इसको स्टेटस बार बोलते हैं। तो ऑप्शन हमारे पास इसमें हो जाएगा सी हो जाएगा स्टेटस बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस वर्ड में कट करने की शॉर्टकट की क्या है? तो कट करने के लिए कंट्रोल एक्स का इस्तेमाल करते हैं, हमारे पास ऑप्शन सी हो जाएगा। कंट्रोल बी से हम बोल्ड करते हैं। Next question, MS Word में मिनिमम और मैक्सिमम कितना जूम कर सकते हैं? तो इसको प्रैक्टिकली हम देख लेते हैं। जैसे कि हम जूम करने के लिए हम चले जाते हैं रिव्यू टैब में, रिव्यू टैब में चले जाते हैं, इसमें सॉरी व्यू टैब में जाएंगे तो इसमें हमारे पास जूम का ऑप्शन आता है, इसमें हमारे पास कस्टमाइजेशन का ऑप्शन आता है। तो हम इसमें अगर हम 501 लिखने की कोशिश करते हैं, इसके बाद क्लिक करते हैं तो हमारे पास एक पॉपअप बॉक्स आ रहा है, इसमें लिखा हुआ है the number must be between 10 and 500। इसका मतलब मिनिमम 10 होगा और मैक्सिमम 500 हो जाएगा। तो हमारे पास ऑप्शन इसमें हो जाएगा बी ऑप्शन हो जाएगा 10 टू 500। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस वर्ड में वाटरमार्क किस मेनू में होता है? तो वाटरमार्क के लिए हमको जाना पड़ेगा इसमें डिजाइन टैब में। इसमें डिजाइन टैब में जाने के बाद हमारे पास एक वाटरमार्क करके ऑप्शन होता है और इसमें डिजाइन ऑप्शन नहीं है तो इसको हम लोग पेज लेआउट के अंदर ही डिजाइन टैब होता है उसी में हम लोग इसको खोज सकते हैं। तो ऑप्शन इसमें हमारे पास हो जाएगा डी हो जाएगा page layout. That's all for this video.